आज हमारे घर में अमरूद आया हुआ था, उसमें एक बड़ा सा अमरूद था। तो मैंने सोचा क्यों नहीं इसका पॉट बनाया जाए। देखिए इस तरीके से इसमें सारे फल डालकर, काट कर डालकर इस तरीके से सजा के हम लोग खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए थोड़ा सा हमने अंगूर ले लिया और एक अमरूद छोटा लिया है और एक बड़ा सा ये अमरूद है, उसको ले लिया है पॉट बनाने के लिए। ये खरबूजा है छोटा सा, देखिए अंदर से ऑरेंज कलर निकल रहा है, उसको हमने इस तरीके से छील लिया है। इसी की छोटा छोटा कटिंग करके इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए इसका जो छिलका है इसको इस तरीके से भी गुलाब बनाकर रख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मोड़ के, ये देखिए बन गया ना गुलाब। अब इसको बीच से काट देंगे और चम्मच से सारे बीज को निकाल देंगे। अब इसको इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से पीस में काट देंगे। ये इससे सही से कट नहीं रहा तो इस तरीके से जैसे आपको सहूलत हो उस तरीके से काट लें। और इसका छोटा छोटा पीस ये देखिए इस तरीके से कट करके रख लेंगे। इस तरीके से काटेंगे तो आसानी से कट जाएगा। थोड़ा सा अंगूर ले लेंगे, ये देखिए उसको भी इसी तरीके से छोटा छोटा पीस पहले आधा कर लेंगे। ये देखिए आधा करके रख लेंगे। फिर इसको एक अंगूर का चार पीस कर लेंगे। बस उसी के मैचिंग में जितना छोटा वो है उतना ही छोटा ये भी हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से काट के रख लेंगे। देखिए कलर कितना अच्छा लग रहा है, ये ऑरेंज है और ये ब्लैक है। सबको थोड़ा थोड़ा करके काट के पहले रख लें। वीडियो पसंद आने पर लाइक ज़रूर करेंगे। अगर वीडियो पसंद आ रहा है, चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये देखिए एक एक करके सबको इस तरीके से काट कर रख लेंगे। ये सारे कट गए, ये देखिए। अब अमरूद में से ये थोड़ा सा छोटा सा अमरूद को हमने काटा था, उसमें से ये इस तरीके से ये साइज़ का निकाल लेंगे इसमें हैंडल लगाने के लिए। इसको पहले बनाकर रख लेंगे।
ये देखिए, बनकर ये इस तरीके से लगाएँगे इसमें। अब जो बचा हुआ अमरूद है उसको उसी साइज़ का छोटा छोटा काट कर रख लेंगे। तीन तरह का फल हो गया हमारे पास, तीन कलर का, एक ऑरेंज, एक ब्लैक और ये वाइट ग्रीन है। ये देखिए, इस तरीके से हम जमा कर लेंगे थोड़ा थोड़ा सबको काट कर। देखिए ये ब्लैक कलर है। अब बड़े अमरूद को लेंगे, उसका नीचे का हिस्सा पतला सा निकाल देंगे, जब तो वो सही से बैठ पाएगा। ये देखिए हल्का हल्का इस तरीके से इसको किसी भी मेहमान के सामने आप रख सकते हैं, बहुत ही इम्प्रेसिव रहता है। देखिए बैठ गया ये। अब ऊपर का हिस्सा इसी तरीके से ऊपर का हिस्सा थोड़ा सा बड़ा काटेंगे, जो उसका ढक्कन सा लगे। बहुत सावधानी से इसको काटना पड़ेगा, इधर उधर कट जाएगा तो फिर ये अमरूद ही हमारा बेकार हो जाएगा, फिर पॉट नहीं बन पाएगा। फिर बीच से ये देखिए छोटा चाकू लेकर इस तरीके से काट कर चम्मच से इस तरीके से सबको खाली कर देंगे। चाकू से ये निकल नहीं पा रहा था तो हमने इसको चम्मच से निकाला। ये देखिए कितना अच्छा से सफाई हो रहा है इसका। फिर चाकू से थोड़ी सी जगह और बना लेंगे कि ज़्यादा फल उसमें आ सके। हमारे घर में गेस्ट आए हुए थे, हमने उनके लिए एक सरप्राइज़ ये रखा था। फिर खाने के बाद हमने उनको पेश किया, बहुत ही खुश हुए हैं वो देखकर इसे, बहुत ही अच्छा लग रहा था देखने में। ये देखिए छोटा सा टुकड़ा और कहीं से इस तरीके से उसमें चिपका देंगे और ये लकड़ी की तीली इस तरीके से दोनों तरफ लगाकर इसमें ये देखिए कितना फिक्स हो गया। अब थोड़ा थोड़ा करके एक एक करके थोड़ा सा ये थोड़ा सा वो बदल बदल के फल को डाल देंगे कलरफुल करने के लिए। देखिए मिक्स करके इस तरीके से रखेंगे, आपको बिल्कुल बहुत पसंद आएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.